नमस्कार बहुत स्वागत है आपका आप देख रहे हैं ग्रैन धर्मा सन्मार रभीवार के दिन कुछ ऐसे कारे हैं जो भूल कर भी नहीं करना चाहिए रभीवार यानि कि भगवान सुरी का दिन और सुर्य ग्रहों के राजा है अगर आप अकेला सुरी को मजबूत कर ले या आपकी कुंडली में अकेला सुरी मजबूत है तो तमाम ग्रह आपका जीवन परियंत कुछ भी नहीं बिगार सकते और सुरी देव वो साक्षाद देव हैं तो रभीवार के दिन सुरी की पूजा तो होती ही है लेकिन क्या आपको पता है कि सुरी अगर बहतर हो तो नौकरी रोजगार में तरक्की होती है आपका प्रभाव बना रहता है पिता का साथ मिलता है प्रभुत तो आपका समाज में कायम रहता है तो भगवान सूरे की अराधना का दिन रविबार और जोतिस में सूरे आपको तरक्की भी दिलाता है मान सम्मान भी प्राप्त करवाता है लेकिन अफमान का कारण भी सूरे हो जाता है जब आपका सूरे कमजोर हो जाता है तो ऐसे में बिसे ऐसे कार हैं जो रविवार के दिन भूल कर भी नहीं करना चाहिए वड़ना आपका सुर्य कमजोर हो जाएगा और फिर आप पस्ताएंगे तो रविवार के दिन क्या नहीं करना चाहिए देखिए रवी बार के दिन कहा जाता है कि सफेद नमक नहीं खा के आप सिंधा नमक खाईए वैसे भी बहुत सारी लोग सिंधा नमक अपना रहे हैं क्योंकि इसमें बहुत सारे फाइदे हैं वैसे आपकी मरजी बांकी दिनों में आप साधा नमक खाए पर रवी बार के दिन सेंधा नमक खाए ऐसा करने से आपका स्वास्त भी अच्छा रहता है और कारियों में बाधाएं नहीं आती है भूल कर भी माता पिता का या किसी गरी बैक्ती का मान मत कीजिएगा क्योंकि इस दिन किया गया गलती आपके जीवन में मुश्किलों को बढ़ा देता है कहा जाता है कि रवी बार के दिन दूद को गाढ़ा नहीं करना चाहिए दूद जलाना नहीं चाहिए यानि उसका खोया बना रहे हैं या पिर आप किसी भी तरह का गाढ़ा करके कुछ बराना चाहते हैं तो रवी बार के दिन ना बना है आप किसी भी दिन अन्य दिन बना सकते हैं सुबह सुबह जल्दी उठना उठिये रवी बार के दिन खा सकते हैं, खाना बनाने में भी यूच करें, कोई दिकत नहीं है, साथ ही, अगर आप चाहते हैं, कि आपका राजयोग, आपके जल्दी फल दे, अच्छा फल दे, जो आपके जीवन में, वैसे हर बेक्टी के जीवन में, राजयोग और दुरयोग दोनों होते हैं, तो ऐसे पर भी बार के दिन भूल कर भी, आपको इस दिन मांस मदिरा का सेवन नहीं करना चाहिए, अगर आपको बहुत इक्छा है खाने का, तो साम में खाये, अन्धिरा होने के बाद, दिन के समय रभी बार के दिन ना खाए कहा जाता है कि रविवार के दिन तामबे से बनी चीजों को नहीं बेजना जाहिए तामबे से बनी या कोई भी रातू की बस तू ना बेचे अन्य दिनों में बेचे और साथ ही पस्चिन या वायब दिसा की यात्रा भी रविवार के दिन करने की मनाई है इन दिसा की यात्रा करना अगर आपको जरूरी है तो दलिया, घी या पान खाकर या फिर आप घर से निकलने के पहले पांच कदम पीछे हो ले फिर आगे बढ़ जाएं तो फिर ठीक है क्योंकि इस दिन पस्चिम दिसा में सूल रहता है और ये आपके लिए सही नहीं है माना जाता है कि रवी बार के दिन ब्लू, काला और ग्रे रंग के कपड़े नहीं पहनना चाहिए जितना संबभव हो इस दिन हलके रंग के वस्ते धारन करें लाइट कलर के सेमिज जीवन जीए, साथ ही आप मांस और मदीरा का सेवन भी ना करें तेल मालिस करने की मनाई है क्योंकि तेल सनी देव का प्रतीक है और रवी बार के दिन तेल मालिस नहीं करनी चाहिए इस बात का भी ध्यान रखेगा आम तंपर लो रवी बार के दिन फुरसत में बाल कटवाते हैं डाड़ी बनवाते हैं तेल मालिस करवाते हैं आप डाड़ी तो बना सकते हैं पर तेल मालिस ना करवाएं बाल मत कटवाएं जितना ज़्यादा हो इस दिन आप मीठा भोजन करे मीठा भोजन करने से सूरे आपका बेहतर होता है अगर आप मस्तक पर इस दिन भगवान को लगा कर लाल चंदन या सफेज चंदन आप या हरी चंदन लगा लें तो आपका सूरे प्रबल होता है तो रभीवार के दिन यात्रा आप पूरव उत्तरियागने कोन में करें तो सरवोतम माना गया है आपके कारे सफल होते हैं अगर आप चाहते हैं के रभीवार के दिन ग्री प्रवेश करें तो अच्छा है कोई खास टेंसर नहीं है वैसे एक बात आपको बता दें रभीवार को दिन को खाली दिन कहा जाता है जोतिस सास्तर में सोना और तामबा खिदने और धारन करने के लिए रभीवार के दिन को सुमाना गया है तो उसके पहले के आगे हम बढ़े अगर आपने अभी तक हमारे चानल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए वीडियो को लाइक भी कीजिए और अपनों के साथ सेर कीजिए ताकि वो अगर कोई गलती करने है लाइफ में तो वो गलती ना दो रहा है और ज्यादा जनकारी के लिए आप हमारे वैपसाइट पर आ सकते हैं वैपसाइट पूरी तरह से जो 30 पराधारित है लिंक आपको डिस्क्रिप्सर में मिल जाएगा और आप चाहें तो गूगल पर भी सर्च कर सकते हैं तो चलिए आगे बढ़ते हैं तो हमने अभी तक बात की कि सोना और तामबा अगर आप खरी दें तो उत्तम है घर में लड़ाई छगड़े अगर हमेशा होते हैं तो रभी बार के दिन लाल रंग का एक खिलोना बंदर का बंदर यानि मंकी ले आए और ये याद रखना है क इस मंकी के हाथ खुले हो और इसे घर में ऐसी जगा रख दे जहां सूरी की तरफ सूरी की ओर इसकी पीठो ऐसा करने से घर में सुकसानती मिलने लगती है समझके खिलोना लाना है लाल रंग के एक बंदर का और सूरी की तरफ पीठी यानि पूरफ साइड उसकी पीठोगी तो ऐसा करने से घर में सुकसानती आती है, जगड़े लड़ाई नहीं होते है अगर आप चावल में दूद गुड़ मिला कर खाएं या गुड़ वाली खीर खाएं तो बहुत अच्छा है माना जाता है ऐसा करने से सूर्य आपका बेहतर होता है लेकिन अगर सूर्य आपका गरवर हो तो एक लाल कपड़े में थोड़ा सा गेहूं और गुड़ बान कर किसी को दान कर सकते हैं आप कहीं पास के मंदिर में रखाएं पीपल के नीचे रख दे या फिर ऐसे पीपल के नीचे संड़े को नहीं जाना चाहिए तो आप किसी मंदिर में जाकर भी रख सकते हैं किसी गरीब वेक्ति को दे दे या आप चाहें तो नदी तालाब में भी डाल सकते हैं मानेता है कि जो लोग कुंडली में सुरी को उचे करना चाहते हैं उनको रभी बार के दिन गुड़ चाबल बहते वेजल में प्रवाहित करना चाहिए ऐसा करने से सुरी आपका प्रवल होता है थोरथरा प्रवाहित कीजेगा जादा नहीं कोई भी नया काम अगर सुरू करने जा रहे हैं तो पहले गुड़ या मीछा खाकर सुरुआत कीजे तो वो काम सफल रहता है आप रभी बार के दिन आग या बिजली से जुड़ा कोई भी सामान घर लाना चाहते हैं तो ला सकते हैं क्योंकि ये सुब माना गया है तो रभी बार के दिन बहुत सारे ऐसे कार हैं जो कर सकते हैं लेकिन क्या ना खाएं इस दिन मसूर की दाल नहीं खानी चाहिए लाल मसूर की दाल लाल साग भी नहीं खाना चाहिए आप चाहें तो कोई भी साग रभी बार के दिन ना खाएं मचली भूल कर भी रभी बार के दाल और साग कम सकम इन चीजों का त्याक कर दें रभी बार के दिन तो सर्वोत तम होगा फिलाल आप से भी दा लेते हैं जानकारी अच्छी लगे तो लाइक कर सब्सक्राइब करें हर हर महादेव धन्यवाद अपनों से सेर जरूर कीजेगा फिर मिलेंगे